नमस्कार, मेरा नाम है dr Puru Dhawan और आज इस video में मैं आपको वो तरीका बताने वाला हूं जिससे आप अपने क्रिएटिनिन को डाउन कर सकते हैं। अक्सर जिन पेशेंट के क्रिएटिनिन लेवल बहुत ज़्यादा बढ़े हुए होते हैं उनको डायलिसिस एडवाइस किया जाता है कि जाओ आप डायलिसिस करवाओ, डायलिसिस नहीं करवाओगे तो ये हो जाएगा वो हो जाएगा। मगर डायलिसिस अपनी बॉडी से गंदगी निकालने का तरीका है। अब इसको नेचुरल तरीके से हम कैसे कर सकते हैं उसे समझने की कोशिश करते हैं। हमारे शरीर में गंदगी निकालने के बहुत सारे रूट होते हैं। पहला रूट है urine. हम जितना urine पास करते हैं उतना क्रिएटिनिन, उतना यूरिया हमारी बॉडी से बाहर जाता रहता है। इसी तरीके से दूसरा रास्ता जो वेस्ट मटेरियल को निकालने का होता है वो है Stool के रास्ते। जब हम अपना Stool पास करते हैं तो बहुत सारी गंदगी उसमें बॉडी से बाहर चली जाती है। एक और तरीका होता है जिसके बारे में सबसे कम हम सोचते हैं, वो है Sweating. अगर आपको पसीने ज़्यादा आते हैं तो पसीने के साथ सिर्फ पानी, सॉल्ट बाहर नहीं जाता, उसके साथ साथ बॉडी में जो गंदगी है वो भी बाहर जाती है। अब ये जो Sweating का रास्ता है, क्या हम इसे यूज़ कर सकते हैं एक किडनी फेलियर पेशेंट में क्रिएटिनिन और यूरिया को डाउन करने के लिए? बिल्कुल कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले ज़रूरी हो जाता है कि ये जानना कि ऐसा हो सकता है या नहीं, क्या क्रिएटिनिन और यूरिया Sweating के थ्रू, पसीने के थ्रू बॉडी से बाहर जा सकते हैं। तो इसका अगर हम रिसर्च करते हैं, मल्टीपल साइट्स पर जाके देखते हैं, तो हमें इसका आंसर मिलता है कि यस, पसीनों के रास्ते क्रिएटिनिन और यूरिया बॉडी से बाहर जा सकता है। मगर इसमें हमने कुछ चीज़ों का ध्यान रखना होता है। तो पहले इस प्रोसीजर को समझते हैं कि किस तरह से Sweating के रास्ते आप अपने क्रिएटिनिन और यूरिया को डाउन कर सकते हो। तो पसीने लाने के बहुत सारे तरीके हैं। सबसे बड़ा तरीका ये होता है कि गर्मी, क्योंकि हम फिजिकल वर्कआउट नहीं कर सकते, बहुत ज़्यादा फिजिकल एक्सरसाइज नहीं कर सकते, क्योंकि जितनी हम फिजिकल एक्सरसाइज करेंगे उतना ज़्यादा क्रिएटिनिन भी हमारी बॉडी में बनेगा। तो आराम से Sweating करने का तरीका कौन सा होता है, वो है सोना। अब आपकी स्क्रीन पे एक छोटी सी इमेज है, आप इसे समझने की कोशिश करिए। ये कपड़े का बना हुआ एक चैम्बर होता है, साथ में एक छोटी सी मशीन होती है जो कि भाप बनाती रहती है। इसके अंदर जो टेम्परेचर है वो 40 डिग्री के आसपास हमारा पहुंच जाता है। जब आप 40 डिग्री के एनवायरनमेंट के अंदर बैठते हो, भाप के अंदर बैठते हो, तो आपकी बॉडी बहुत सारा पसीना बनाना शुरू करती है, बहुत ज़्यादा Sweating करना शुरू करती है। और इस Sweating के साथ साथ आपकी बॉडी में जो क्रिएटिनिन है, यूरिया है, उसका कुछ हिस्सा बाहर जाना शुरू कर देता है। यानी आप urine के रास्ते पास कर रहे हो, किडनी के रास्ते, कुछ आप पसीने के रास्ते निकाल रहे हो, तो टोटल जो आपका एक्सक्रीशन है क्रिएटिनिन और यूरिया की डेली बेसिस पे बढ़ गई। तो क्या होगा कि हमें अपनी रिपोर्ट्स के अंदर क्रिएटिनिन और यूरिया डाउन जाते हुए नजर आने शुरू हो जाएंगे इस Sweating की वजह से। अब ये जो Sweating आप कर रहे हैं, पसीना निकाल रहे हैं, दिन में कितने घंटे निकालना है वो भी मायने रखता है। अगर आप 5 मिनट निकालेंगे कोई खास फ़ायदा आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो जो लोग इस प्रोसेस को यूज़ करना चाहते हैं तो कम से कम 1.5 से 2 घंटे आपने अपनी बॉडी को तपाना है, पसीने निकालने हैं, तब जाके इतना क्रिएटिनिन और यूरिया निकल पाएगा कि आपकी रिपोर्टों में वो चीज़ विजिबल होनी शुरू हो पाएगी।
मगर कोई भी प्रोसीजर को स्टार्ट करने से पहले उसके प्रो एंड कॉन्स के बारे में हमें पता होना चाहिए। फ़ायदा हमें पता लग गया कि क्रिएटिनिन और यूरिया मेरी बॉडी से ज़्यादा निकलेगा, क्योंकि कुछ मैं पसीने से निकाल रहा हूँ, कुछ मैं urine के रास्ते निकाल रहा हूँ, तो overall excretion of creatinine urea बढ़ने की वजह से लेवल डाउन होंगे। मगर जब आप क्रिएटिनिन एंड यूरिया को पसीने के रास्ते बाहर निकाल रहे हो तो बॉडी में से पानी भी बाहर जा रहा है, बॉडी से सॉल्ट भी बाहर जा रहा है। क्या हम इसे किस तरह से हमें रिजल्ट देखने को मिलेंगे, किस तरह से हमें बॉडी में चेंजेस नज़र आने शुरू होंगे, उसको समझने की कोशिश करते हैं। अगर आप अपनी बॉडी में से पानी पसीने के ज़्यादा ज़्यादा निकाल दोगे तो आपके लिए urine के लिए कम बचेगा। अगर urine आपको कम आएगा तो क्रिएटिनिन आपका जंप करना स्टार्ट कर जाएगा। तो आपने क्या ध्यान रखना है कि आपने अपने आप को प्यासा नहीं रखना। आप जब Sweating कर रहे हैं, भाप ले रहे हैं, तो छोटी-छोटी मात्रा में नॉर्मल वाटर का इंटेक करते रहें, जिससे बॉडी में पानी की कमी ना हो। क्योंकि अगर पानी की कमी हो जाएगी तो urine के आउटपुट पे ऑब्वियस है बहुत ज़्यादा इफेक्ट हमें देखने को मिलेगा। तो पहली चीज़ कि पानी को हमने लेते रहना है, पानी को कम नहीं करना, क्योंकि बहुत सारे डायलिसिस के पेशेंट को पूरे दिन की जो लिमिट होती है वो डेढ़ लीटर दे रखी होती है। अगर ये डेढ़ लीटर आप पसीने से निकाल दोगे तो आपके urine बनने के लिए पानी बॉडी में नहीं बचेगा। तो पानी की मात्रा को आपको खोलना पड़ेगा अगर आप इस प्रोसेस में जाते हो। दूसरा आपने ध्यान क्या रखना है कि जब पसीने आ रहे हैं उससे बॉडी में से सॉल्ट बाहर जा रहा है, तो जब आप भाप लेंगे तो उसके बाद आपको अपना ब्लड प्रेशर लो देखने को मिलेगा कि सॉल्ट निकलने की वजह से बीपी थोड़ा सा फॉल करना शुरू हो गया। जिन पेशेंट का बीपी ऑलरेडी लो है उनको इस प्रोसीजर से बचना चाहिए, क्योंकि उनका बीपी और फॉल करेगा जिससे उनको दिक्कत हो सकती है। तो जब तक आपका बीपी हाई ना हो, नॉर्मल ना हो, इस प्रोसेस को आपने अवॉइड करना होता है। अब समझने वाली बात यह है कि हम Sweating के रास्ते क्रिएटिनिन और यूरिया निकाल तो रहे हैं, मगर ये आपकी किडनी को ठीक नहीं कर रहा। किडनी जब तक ठीक नहीं होगी तब तक हमारी किडनी फेलियर वाली दिक्कत बनी रह जाएगी। तो आप जब भी इस प्रोसेस को स्टार्ट करें तो ये आपको टेम्परेरी रिलीफ तो देगा, बट परमानेंट टाइप का रिलीफ आपको देने में नाकामयाब रहेगा, क्योंकि बॉडी तो डेली बेसिस पे क्रिएटिनिन यूरिया बनाएगी। डेली बेसिस पे थोड़ा सा ज़्यादा हमने क्रिएटिनिन यूरिया ज़रूर निकाल दिया, बट जब तक हमारा मेन ऑर्गन काम करना स्टार्ट नहीं करता, मेन किडनी करना काम करना स्टार्ट नहीं करती, तब तक आपकी जो लेवल्स हैं वो बहुत अच्छे डाउन हमें देखने को नहीं मिलते। मगर जिन पेशेंट के अंदर डायलिसिस हो रहा है, जिनका डायलिसिस हफ्ते में दो बार तीन बार जाना पड़ता है, वो इस प्रोसेस को यूज़ करके number of dialysis per week कम कर सकते हैं। मान लो आप हफ्ते में दो बार डायलिसिस करवाने जाते हो, आप क्या करते हो, आप Sweating के थ्रू भी क्रिएटिनिन यूरिया डेली बेसिस पे निकालना शुरू करते हो। तो जो पहले आप दो बार अपना डायलिसिस करवाने जाना पड़ता था, अब शायद हो सकता है कि आपको एक बार जाना पड़े, हो सकता है कि आपको ना जाना पड़े, क्योंकि आप पसीनों के रास्ते उसको निकाल रहे हो। अब इस प्रोसेस में और डायलिसिस के प्रोसेस में थोड़ा सा फर्क भी है।
अगर आपके लेवल्स Sweating के थ्रू मेंटेन हो जाते हैं, वो बढ़ना बंद कर देते हैं, तो सबसे बड़ा बेनिफिट क्या मिलता है कि बॉडी में वीकनेस नहीं आती। क्योंकि जब हम डायलिसिस से करवाते हैं तो बॉडी में से ना सिर्फ क्रिएटिनिन और यूरिया निकलता है, बल्कि बॉडी में से प्रोटीन भी निकलना शुरू होता है, बॉडी में जो विटामिन हैं वो भी निकलने शुरू होते हैं, जिसकी वजह से बॉडी में डेफिशिएंसीज, कमियां बननी शुरू हो जाती है। तो वो जो कमज़ोरी हमें देखने को मिलती है डायलिसिस के साथ, वो शायद हमें Sweating करने की वजह से, सोना लेने की वजह से ना देखने को मिले। तो ये सबसे बड़ा बेनिफिट होता है, मगर इसके लिए हमें साथ में काम करना पड़ता है अपनी किडनी के ऊपर। तो मैं उम्मीद करता हूँ इससे आप समझ गए कि किस तरह से हम Sweating करके सोना लेकर अपनी क्रिएटिनिन को डाउन कर सकते हैं। मगर आपने एक चीज़ का और ध्यान रखना है कि अपनी किडनी को भूलना नहीं है। किडनी मेन ऑर्गन है जो क्रिएटिनिन और यूरिया को बॉडी से बाहर निकालेगी। अगर इसको कुछ हुआ, इसकी फंक्शनिंग डाउन होती है, मान लो कि आपने Sweating के रास्ते निकाल रहे हो बट आपने किडनी पर ध्यान देना बंद कर दिया, तो मेन रास्ता बंद होने की वजह से सारा का सारा लोड Sweating पर आ जाएगा, पसीने पर आ जाएगा कि पसीने से ही जो निकल रहा है निकल रहा है। अगर ये जो Sweating के रास्ते हमारा क्रिएटिनिन यूरिया निकलता है वो इतनी मात्रा में नहीं निकल पाता कि वो अकेली पूरी बॉडी को मेंटेन कर सके, तो आपके creatinine level, urea level jump करना स्टार्ट कर देंगे। तो आपने अपनी किडनी की कंडीशन को मेंटेन रखना है, उसे पहले से बेटर करना है। साथ में आप Sweating के रास्ते जो क्रिएटिनिन यूरिया निकालोगे उससे आपको रिपोर्ट्स के अंदर बहुत अच्छे चेंजेस देखने को मिल जाएंगे कि आपकी जो डिपेंडेंसी है डायलिसिस के ऊपर या जो आपके बहुत बड़े हुए लेवल हैं वो डाउन होने शुरू हो गए। तो ये एक बहुत अच्छा प्रोसीजर होता है जिसके अंदर बॉडी को मिनिमम हार्म होता है, ना के बराबर हार्म होता है, कोई साइड इफेक्ट नहीं है और इसे हम डेली बेसिस पर कर सकते हैं। कोई महंगा प्रोसीजर भी नहीं है, टाइम तो हमने निकालना ही होता है। तो अगर हम दिन में दो घंटे डेढ़ घंटा निकाल लेते हैं तो हमारी बॉडी पहले से बेटर वर्क करना शुरू कर देती है, क्योंकि हमारी बॉडी में ब्लड में जो वेस्ट मटेरियल इकट्ठा हुआ था वो अब कम रहता है, तो इससे हमारी बॉडी में जो कॉम्प्लिकेशंस आ रही थी वो कम हो जाती हैं। तो ओवरऑल ये छोटा सा प्रोसीजर हर किडनी फेलियर पेशेंट के लिए कामयाब हो सकता है। अब सवाल उठता है कि जो हमने आपको इमेजेस में दिखाया ये आपको सोना कहाँ से मिलेगा, तो आप इसे सिंपली किसी भी ऑनलाइन साइट से, अमेजोन से, फ्लिपकार्ट से आप इसको सर्च करेंगे सोना के नाम से, तो आपको बहुत सारी लिस्टिंग मिल जाएगी। जो आपको अच्छा लगता हो, जो आपको कलर पसंद आ रहा हो, वो आप मंगवा के कर सकते हो। आपको इसका बेनिफिट हंड्रेड परसेंट मिलेगा।